किचन हमारे घर का सबसे important हिस्सा है इसलिए वहाँ के color combination क्या होना चाहिए इसके लिए हम बड़ा सर्ख खपाते हैं अब market पे एतने सारे colors हैं उससे भी जादा combination है ऐसे में बेहर difficult हो जाता है एक decision लेना कि आपके kitchen का color क्या होना चाहिए नमस्कार दोस्तों मेरा नम है अभिना चाहन और आप देख रहे है 91 Homes जहाँ पर हम interior related कमाल की बाते करते रहते हैं बड़ी असान शब्दों में आपको बड़ी ही कमाल की जानकारी देते हैं तो अगर आपको भी ऐसे चीज़ में interest है या आपको अपना घर के सुन्दर बनाना है तो आप ये चैनल सब्सक्राइब करें आप Google पे चले जो, Pinterest पे चले जो या कैसे कोई भी website पे चले जो जो आपको फोटो दिखाती है वहाँ डालो kitchen combination आपको इतने सारे combination देखेंगे लेकिन सबसे बड़ी दिक्कत है कि कोई ये नहीं बताता कि आपके लिए सही कौन सा है फिकर की कोई बात नहीं है क्योंकि आप ये वीडियो देख रहे है इस वीडियो में आपको सारी जानकारी मिल जाएगी वो भी बिल्कुल आपके हिसाब से इस वीडियो में सबसे पहले हम आपके kitchen को तीन हिस्सों में बाटेंगे पहला small kitchen, दूसरा medium kitchen, तीसरा large kitchen उसके बाद हम आपके taste को भी 5 हिस्सों में बाटेंगे वो क्या होंगे आपका आगे पता चल जाएगा और इन दोनों के अधार पर दखेंगे कि आपके लिए कौन से color combination सबसे ठीक है या सबसे गलत है इस वीडियो में आपके उसे color नहीं मिलेंगे बलकि color का laminate का exact code मिल जाएगा ताकि आप वो code सीदे लें, आप वो market में जाएक कोड बदा है उस पर बस click करना है, आपकी बाद सीदे हमारी team से होगी हमारी team में आप request डाल सकते हैं कि आपको अपना घर interior design करवाना है और हम आपकी पूरी मदद उसमें करेंगे अब चलते वीडियो में सबसे पहले आपको ये देखना है कि आपकी kitchen किस category में आ रही है small, medium या large अब भी करना कैसे, वो simple सा बताता हूँ आपको अपनी kitchen की length देखनी है breath देखनी है, multiply करने देखने है, क्या square feet निकल के आ रहा है अगर वो square feet 50 square feet से कम आ रहा है तो आपकी kitchen small category में है अगर वो 100 से कम लेकिन 50 से जादा आ रहा है तो वो medium category में आ जाती है अगर वो 100 से जादा आ रही है तो एक large डिसेंट category में आ जाती है ये वीडियो जादा लंबी ना हो जाए इस वज़े से हम इस वीडियो को 2 हिसमें बनाएंगे पहले हिससे में हम small और medium kitchen की बात करेंगे और अगले वीडियो में बात करेंगे large kitchen की तो अगर आप सबसे पहली category में आते हैं यानि आपकी kitchen है छोटी तो अगले 4 से पास्मेंट आपके लिए important होने वाले हैं क्योंकि वहाँ पर आपके लिए बात होगी हालाए कि medium वाले भी इससे देख सकते हैं कि यहां की कई चीज़े जो medium वाले भी follow कर सकते हैं तो अगर आपकी kitchen छोटी है तो आपको एक चीज़ का ध्यान रखना है कि आपको या तो monochromatic feel में जाना है या semi monochromatic अब यह technical term है इसका मैं मतलब बता देता हूँ monochromatic का मतलब है कि आप एक single color के साथ खेलेंगे यानि आपके ऊपरी cabinet और नीचे वाली cabinet का color same होना चाहिए लेकिन अगर आपको लगते है थोड़ा सा boring हो रहा है तो आप semi monochromatic में जा सकते हो यानि ऊपर और नीचे वाली जो है वो almost same होंगे लेकिन उपर वाला थोड़ा सा हलका हो जाएगा color और नीचे वाला थोड़ा सा dark हो जाएगा उसी में लेकिन same family color में दोनों रहेंगे अलागला family color use नहीं होगा अब monochromatic का मतलब यह बिल्कुल नहीं है आपको इस तरह के dark color बिल्कुल भी नहीं चुनने है आपको चुनने है light colors only अब small kitchen category में सबसे पहले उन लोग की बात करते है जो थोड़ा सा minimalist है कि उनको जादे तड़क भड़क नहीं पसन बिल्कुल सिंपल लोग है ऐसे में आपके लिए सबसे बहतरीन choice है white kitchen की यानि उपर के cabinet, नीचे के cabinet आप white करिए लेकिन आपको pure white नहीं करना है आपको एक sparkly white रखना है उसमें होता क्या है base white रहता है उसके उपर बहुत minor में दाने रहते हैं जो black और golden color की होता है जैसा वीडियो या photo में देख पा रहे होंगे इसमें जो आप handle यूज करें वैसे तो handle यूज करिएगा मत बिल्कुल handle less kitchen रखो लेकिन फिर भी आपको handle यूज करने है तो आप black या golden color के profile handle का combination बने इनके साब और जो counter top है उसको आप prefer करिए कि white में बना है black में ना जाए तो आपको white थोड़ा boring लग रहा है आप थोड़ा और explore करना चाते है तो आप metallic gray में भी जा सकते हैं जैसा आप screen पर देख पा रहे हैं उपर और नीच के cabinet होगे metallic gray color के counter top लेना है आपको white और जो आपकी profile handles है वो लेने आपको black लेकिन अगर आप थोड़ा minimal stick नहीं आपको थोड़ा luxury feel चाहिए अपने kitchen में ऐसे में आप जा सकते हैं cappuccino color में जैसा आप screen पर देख पा रहे हैं यानि उपर का cabinet, तीचे का cabinet दोनों cappuccino color के होंगे यह जो आपने laminate tip का है यह होना चाहिए high gloss में इसके बाद जो आप पत्थर लगाएंगे वो आप green light भी लगा सकते हैं यह white color का quartz या tiles भी लगा सकते हैं पंद्राइमन की इसके अलाबाद जो आप profile handle लगाएंगे उसमें आप black या metallic gray color ले सकते हैं दोनों ही देखने हैं बहुत खुपसरत लगेंगे जैसा वीडियोस में देखी पा रहे हैं अगर आप luxury चाहरे हैं लेकिन यह color भी आपको पसंद नहीं आया तो next option आपके लिए हो सकता है Irish cream color का जैसा photos में देख पा रहे हैं इसमें slab के उपर आप या तो black green light ले या brown color का quartz या tights ले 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 पंद्राइमों वाली और इसमें जो profile handle का आप यूज करें वो golden या black दोनों ले दोनों देखने में बहुत अच्छी लगेंगी इसमें जो अपनी kitchen में थोड़ा सा wooden feel चाहते हैं पंद्राइमों वाली इसमें जो profile handle आप लेंगे वो या तो आप black low या metallic grey low यानि इनका combination बड़ा soothing लगेगा पांच यो combination है उन लोगों के लिए जो थोड़ी से young है थोड़ी energetic है और उनको ये boring color black, white, लगड़ी वाले color ये पसंद नहीं आते इसमें जो आप profile handle लगवा वो आप golden, rosewood या black तीनों में से कोई भी use कर सकते हैं अब बात करते हैं ऐसे लोगों कि जिनका kitchen 50 square feet से तो बड़ा है लेकिन 100 square feet से कम है यानि वो medium kitchen में fall करते हैं ऐसे लोग अभी तक मैंने जो भी combination बता है उन सबको तो use करी सकते हैं लेकिन इसके अलावा उनके लिए एक option और open हो जाता है वो ये है कि वो उपर का color यानि उपरी cabinet color और नीची cabinet का color अलग-लग रख सकते हैं कोई दिक्कत नहीं होगी हाले कि ये combination बनाते हैं भी ध्यान रखिए कि नीचे वाला cabinet color आप भले dark ले सकते हैं क्योंकि आपका medium size है लेकिन जहाँ उपर वाले की बात करीज है उपर वाले का color आपको हमेशा light लेना है अब वो क्या के combination हो सकते हैं वो वीडिया आपको आगे पता चली जाएगा अब अगर आप ऐसे इंसान है जो तोड़ा पीस होला है जादा तड़क बड़ा का पसंद नहीं है और आपका medium size kitchen है तो ऐसे में आप नीचे ली cabinet color slate gray ले सकते हैं और उपर वाले cabinet का color soft gray ले सकते हैं जैसे आपको pictures में दिखी रहा होगा अगर आप ये combination ले रहे हैं तो counter top के उपर आपको हमेशा white color का या तो quartz रखो या tiles रखो आपको black के साथ नहीं जाना है लेकिन जहां पर आप handle लगवा रहे हैं ये आपके profile handle वहाँ black में जा सकते हैं वैसे ऐसे लोग चाहें तो नीचे slate गरह रखते हुए उपर वाले cabinet white यानि sparkly white भी ले सकते हैं ये combination भी देखने बहुत अच्छा लगता है जैसा आप photos में देखी पा रहे होंगे अगर आप ऐसे इंसान है जिसको थोड़ा luxury feel चाहिए अपने kitchen में तो ऐसे में आप नीचे वाला color soft tube ले सकते हैं और उपर वाले cabinet को आप tan color का रख सकते हैं जैसा आपको screen पर देखी रहा होगा इसमें जो counter top के आप पत्थर लगाएंगे वो हमेशा आप लगवे है ये white quartz या tiles black के साथ आपको नहीं जाना है और इसमें जो आप profile यूज़ करेंगे वो use करें आप golden color की वैसे black भी option है वो उसके साथ भी आप जा सकते हैं जा स्क्रीन पर देखी रहा होगा लेकिन मेरी थोड़ी सी preference है आप golden में जाए अगर आपको luxury feel सही है तो वैसे ऐसे ऐसा लोग अगर चाहें तो उपर का color sparkly white करकर नीचे color brown भी कर सकते हैं जैसा आप screen पर देखी पा रहे होंगे इसमें उपर का जो पत्थर है वो आपको white color कर लगाना है यानि आप उसमें टाइल्य कोट साथ जा सकते हैं और नीचे जी प्रोफाइल है वो आप silver need try करें बहुत अच्छे लगें देखने में अब आते हैं उन लोग उपर जो थोड़ा classic nature के हैं जिनको थोड़ा wood shade जादा पसंद है ऐसे लोग नीचे वाले cabinet में slate gray color ले सकते हैं और उपर वाले cabinet के लिए आप wooden color का यूज़ कर सकते हैं लेकिन wood में pine shade का इस्तमाल करना जैसा आप screen पर दिख रहा होगा वैसे आप चाहें तो इसका बिल्कुँ उल्टा भी कर सकते हैं यानि wood को नीचे पहुचा दिया और gray को उपर पहुचा दिया जैसा आप screen पर देख पा रहे हैं सब को same ही रहेगा लेकिन देखने में थोड़ा और अच्छा लगिने लगेगा इसमें आपको counter top रखना है या तो black या white कलर का और जो नीचे profile handles होगे वो रखना है black कलर के अब बगर आप ऐसे इंसान ने जिनकों थोड़े से boring color नहीं पसंद क्योंकि आपको medium size है तो आप थोड़ा ऊपर नीचे भी कर सकते हैं पेस्टल नीचे white ऊपर हो या इस तरह के भी कर सकते हैं इसके लाबहाँ आइस blue color में भी जा सकते हैं जो आजकल बहुत ज़रे trend में है इसके साथ जो आपको counter top देने वो देने white कलर का और जो handles देने वो देने black कलर के यहाँ पर medium kitchen भी होती है खतम अब बाड़ी है large kitchen की लेकिन वीडियो बहुता दलम्बी ना हो जाए इस वज़े से large kitchen की बाद हम करेंगे अगली वीडियो में तो channel को subscribe जूर कर लेना ताकि अब गली वीडियो जब भी आए वो आपको पता लग जाए मुझे हुमीद है कि यह वीडियो आपको पसंद आई होगी और आपको पता लग गया होगा कि आपको अपने kitchen में कौनसा color यूज़ करना चाहिए लेकिन फिर भी ऐसा हो सकते है कि आपको ऐसा लग कि नहीं थोड़ा सा पसनाई design की ज़रूरत है मेरी kitchen को और मुझे थोड़ा combination और discuss करने है थोड़ा और बनाने है तो ऐसे में आप हमारी मंदद ले सकते हैं नीचे description में एक link दिया गया है लेकिन फिर भी ऐसा हो सकते है कि मैं सारी बात आपको नहीं समझा पाया आपके मन में अभी भी कोई doubt रह गया है तो प्लीज नीचे comment ज़रूर करें मैं उनका जवाब वहीं पर दूँगा और comment करने से पहले हिचे की का बिलकुल मत क्योंकि आपका एक comment हो सकता है हजार लोगों का doubt हो यानि आपका question हजार लोगों का solution बन सकता है तो comment ज़रूर करिएगा तो चलिए मिलेंगे अगली बार एक नई वीडियो में जहां हम बहुत कम शब्दों में आपको बहुत कमाल की जान करी देंगे तब तके लिए good bye